नौ दिन की नवरात्रि में एक ही जैसे आलू की पूड़ी पराठे खा खा करके बोर हो जाएँ तो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। इतनी ज़्यादा पसंद आएगी आपको कि आप इसे हर दूसरे दिन बनाना पसंद करेंगे। लाजवाब लगती है, बनाना बहुत आसान और बहुत ही अच्छा सा सौंधापन रहता है। तो चलिए आज हम बनाते हैं कुछ नया सा।
Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं अलका आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
व्रत वाली टेस्टी टेस्टी सी पनीर बॉल बनाने के लिए हमने लिया है पनीर। ये पनीर मैंने घर में बनाया था। आप चाहें तो मार्केट से भी ले सकते हैं, लेकिन घर में बनाएँगे तो एकदम शुद्ध पनीर बना सकते हैं। दूध में नींबू का जूस डालें, उसे फाड़कर उसकी पनीर बना लें। जितना ज़्यादा आपको पनीर बॉल्स बनानी हो उतनी पनीर को ग्रेट करके ले लें। आप चाहें तो पनीर को क्रश करके भी ले सकते हैं, लेकिन इस तरीके से ग्रेट करके लेंगे तो ये देखने में बहुत ही अच्छी लगती है। तो इस तरीके से हमने पनीर को ग्रेट करके ले लिया है। ग्रेट की हुई पनीर में बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे। तीखा जितना ज़्यादा करना चाहते हैं मिर्ची उतनी डाल सकते हैं। हरी धनिया डालेंगे, सेंधा नमक डालेंगे स्वादानुसार। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं, लेकिन ये ऐसे भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन जाती है। तो अभी ये पनीर के लाजवाब से स्टफिंग तैयार है। अब हम डो तैयार करेंगे। तो डो तैयार करने के लिए हमने लिया है एक कटोरी सिंघाड़े का आटा। सिंघाड़े के आटे में थोड़ी सी हरी धनिया डालेंगे, थोड़ी सी अजवाइन अच्छे से टेस्ट के लिए, सेंधा नमक बहुत ही थोड़ा सा क्योंकि हमने स्टफिंग में भी यूज किया है। दो तीन आलू को ग्रेट करके डालेंगे। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। एक बढ़िया सा डो तैयार कर लेना। इसमें हमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। तो आलू के साथ सिंघाड़े के आटे को अच्छे से मिलाते हुए एक बढ़िया सा डो तैयार करें। आप चाहें तो बिना आलू का भी ये डो तैयार कर सकते हैं। सिर्फ सिंघाड़े के आटे में पानी डालकर डो तैयार कर सकते हैं। बिना पानी के हमने एक बढ़िया सा डो तैयार कर लिया है। अब हम इसकी छोटी-छोटी सी बॉल बनाएंगे। तो हाथ को थोड़ा सा घी या तेल लगाकर चिकना कर लें। इसकी छोटी-छोटी सी ऐसे लोइयां बनाकर इसको हाथ से फैलाएं और पनीर की जो स्टफिंग हमने तैयार किया है इसको भर भर के डालें। वापस से इसे फिर से गोल शेप देना है, एकदम चिकना कर लें। इसी तरीके से हमें सारी बॉल्स बनाकर तैयार कर लेना है। बहुत ही आराम से हल्के हाथ से इसे वापस से गोल शेप देना है, नहीं तो पनीर की स्टफिंग बाहर निकल जाएगी। तो इसी तरीके से हमें सारी बॉल्स तैयार कर लेना है। इन तैयार की हुई बॉल्स पर थोड़ी सी सफ़ेद तिल डालेंगे और इसको घुमा घुमा कर इसमें अच्छे से चिपका देंगे। ये तिल डालने से ये बॉल्स बहुत ही सोंधी सोंधी सी बनती है, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और एक कुरकुरी सी लेयर बन जाती है। तो ऊपरी का हिस्सा बहुत ही सोंधा सोंधा सा और बहुत ही कुरकुरा बन जाता है। तो इस तरीके से सफ़ेद तिल लगाने के बाद इसे वापस से चिकना कर लेंगे तो सफ़ेद तिल इसमें अच्छे से चिपक जाएगी। आप चाहे तो ऐसे भी इसे डीप फ्राई कर सकते हैं, लेकिन एक बार हाथ से रोल कर देंगे तो इसमें सफ़ेद तिल बढ़िया से चिपक जाएगी, बिल्कुल भी नहीं निकलेगी।
अब हम इसे गर्मा गर्म तेल में डीप फ्राई कर लेंगे। तेल मीडियम गर्म होना चाहिए। इसे मीडियम और लो फ्लेम पर ही डीप फ्राई करें, हाई फ्लेम पर बिल्कुल भी नहीं, नहीं तो ये अंदर से कच्चे रह जाएंगे और अच्छे से कुरकुरे नहीं बनेंगे। तो इस बात का ध्यान रखें, इसे हाई फ्लेम पर बिल्कुल भी नहीं डीप फ्राई करें। जब ये हल्की हल्की सी सुनहरी होने लगे तो इसे हम फटाफट से अलटते पलटते रहेंगे ताकि ये एक बराबर से अच्छी सी सुनहरी हो जाए और एक बढ़िया सा कलर आए। आप देख सकते हैं ये हल्की हल्की सी सुनहरी हो गई है। अब हम इसको लगातार अलटते पलटते रहेंगे। चारों तरफ अच्छे से सुनहरापन आ जाना चाहिए। व्रत वाली ये पनीर बॉल्स बहुत ही टेस्टी लगती है और बनाना भी बहुत आसान होता है। आप 9 दिन की नवरात्रि में एक ही जैसा जब खा खा करके बोर हो जाए तो ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। ये बॉल्स तो अच्छी सी सुनहरी हो गई हैं, एकदम क्रिस्पी सी दिख रही हैं, बहुत ही सुंदर सा कलर भी आया है। अभी हम इसको निकाल लेते हैं और गर्मा गर्म इसे सर्व करेंगे। इसे हम व्रत वाली इमली की चटनी के साथ सर्व कर रहे हैं। आप चाहें तो इसे आप टमाटर की खट्टी तीखी चटपटी चटनी के साथ भी खा सकते हैं। व्रत की ये खट्टी मीठी चटनी के साथ ये बॉल्स बहुत ही लाजवाब लगती हैं। तो अभी मैं इसे आपको तोड़ के भी दिखा देती हूँ और आपके मुंह में थोड़ा सा पानी भी ला देती हूँ। आप देख सकते हैं ये पनीर बॉल्स कितनी टेस्टी सी बनी हुई है, इसका स्वाद एकदम मस्त है। एक बार बनाइएगा, खाइएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बनाएंगे खाएंगे तभी तो पता चलेगा कि ये कितनी ज़्यादा टेस्टी बनी है। तो बाहर से क्रिस्पी अंदर से सॉफ्ट, खाने में लाजवाब। एक बार बनाइए खाइए और वीडियो पसंद आए तो आगे भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। दोस्तों आपको ये लाजवाब सी सौंधी सौंधी सी व्रत वाली पनीर बॉल्स बनाने का वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं ऐसी ही टेस्टी टेस्टी लाजवाब एकदम नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।